हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है आप सभी का। दोस्तों welcome करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Jassal management coaching के ऊपर। दोस्तों आज हम देखेंगे कि Preference share क्या होते हैं, इसके हम कुछ करैक्टरिस्टिक्स देखेंगे और देखेंगे कि एक्चुअल में जी कहाँ पे लाइज करते हैं, इसका क्या मतलब होता है, शेयर्स कैसे कोई भी कंपनी जो आपके इशू करती है। ठीक है दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने मेरे अभी तक YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए आइए शुरू करते हैं Preference share के बारे में। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं कि कोई भी कंपनी है वो share इशू करती है, वो share एक्चुअल में होते क्या हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए जी आपके पास एक कंपनी है, जी आपके पास क्या है, कंपनी है। कंपनी को रन करने के लिए उसको पैसा चाहिए, उसको क्या चाहिए, पैसा चाहिए। वो या तो फिर बैंक के पास लोन ले सकती हैं, ठीक है, या फिर वो क्या कर सकती हैं, अपने कंपनीज के share इशू कर सकती हैं, या फिर वो किसी के साथ bond कर सकती है, किसी को bond इशू कर सकती है। ठीक है, तो हम बात करेंगे share के बारे में। ठीक है, bond की बात नहीं आज करेंगे, लोन की बात नहीं करेंगे, सिर्फ करेंगे share की बात। ठीक है, जैसे कि ये कंपनी है XYZ limited, ठीक है, XYZ limited company है। ये क्या करती है, इसको पैसे चाहिए। ठीक है, ये क्या करेंगे, जो भी इस कंपनी की वैल्यूज़ हैं, इस कंपनी की सबसे पहले क्या निकालेंगी, वैल्यू निकालेंगी। इनको पता लग जाएगा कि हमारी कंपनी की वैल्यू कितनी है। ठीक है ना, जैसे कि मान के चलो इस कंपनी की वैल्यू 100 करोड़ है, सिर्फ मान के चलना है। ठीक है, कंपनी की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, 500 करोड़ भी हो सकती है, लाखों में भी हो सकती है, करोड़ के अंदर भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। ठीक है, कंपनी की वैल्यू कितनी है, 100 करोड़। तो कंपनी को जितने भी पैसे चाहिए, कंपनी को जितने भी पैसे चाहिए वो क्या करेगी, उसमें से कंपनी पहले बोल देगी कि अभी 50% तो हम खुद रखेंगे अपना, 50% क्या होगा, जो ओनर है वो कंपनी रहेगी। ठीक है, वो बाकी के 50% का क्या कर देंगे, share इशू कर देंगे, 50% जो उनका रह गया। ठीक है, 50% क्या कर देंगे, share. अभी जो share उन्होंने इशू किए, share भी आगे दो कैटेगरीज के होते हैं। ठीक है, कौन कौन से, एक तो होता है जो normal share होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, कॉमन share, और एक होते हैं Preference share. Preference share, ठीक है, कोई भी कंपनी जब इशू करती है share अपने, उसमें से कुछ हिस्सा वो कॉमन share के अंदर डालती है और कुछ हिस्सा Preference share के अंदर डालती है। ठीक है, अगर सपोज कर लीजिए अगर 50% उसने अपने कंपनी के share इशू किए हैं, अलग अलग कंपनी की अलग अलग थिंकिंग हो सकती है, लेकिन वो Preference share के अंदर कॉमन share से कम ही share डालती हैं।
जैसे कि जहाँ पे उसने इशू कर दिए 42% share, तो यहाँ पे कितने कर दिए 8% share, ठीक है। यहाँ पे 30-20 का भी हो सकता है, कुछ भी अमाउंट हो सकती है जो भी कंपनी को चाहिए, लेकिन Preference share हमेशा कम रहेंगे कॉमन share से। इसकी भी एक डिसएडवांटेज है Preference share की, ठीक है। वही आज हम देखेंगे कौन कौन से करेक्टरिस्टिक्स है Preference share के बारे में, आपको इसका पता चल जाएगा। सबसे पहले देखते हैं rate dividend on preference share is fix. जो रेट है डिविडेंड का Preference share के ऊपर फिक्स रहता है। कहने का मतलब जो भी बंदा Preference share कंपनी के खरीदेगा उसको एक बार बता दिया जाएगा कि आपको जितने भी आपने दिए हुए हैं उसको 5%, 10%, 20% कितना भी share मिलना है उसको एक बार बोल दिया जाएगा, वो उसका रेट फिक्स रहता है, ठीक है, वो वेरीज नहीं करता। अगर कल को कंपनी को सपोज कीजिए अगर 100 करोड़ का, 1000 करोड़ मान लो, चलो 1000 करोड़ का अगर बेनिफिट हो गया तो जो Preference share वाला है ना, इतने इसको इसके साथ जितना एग्रीमेंट हुआ है इसको उतने ही पैसे मिलने हैं। ये नहीं अगर कंपनी को प्लस 1000 करोड़ का अगर ज़्यादा फायदा हो गया, मुनाफा हो गया, प्रॉफिट हो गया, तो Preference share को ज़्यादा पैसे मिलेंगे, नहीं, इनको ज़्यादा पैसे नहीं मिलेंगे। जो कॉमन share आपके पास इन्वेस्टर होते हैं ना, उनको इसके अंदर से हिस्सा मिलेगा ज़्यादा, ठीक है। अगर कंपनी को इतना ही लॉस हो जाए तो कॉमन share वालों के जो पैसे, कॉमन share इन्वेस्टर के जो पैसे होते हैं वो डूब जाते हैं, लेकिन Preference share को पैसे मिल जाते हैं, ठीक है, थोड़े बहुत जितने भी उनको फिक्स अमाउंट के अंदर दिए हुए रहते हैं, ठीक है। Preference share holders generally do not have right to vote. इसका मतलब क्या हुआ, जो Preference share वाले होते हैं ना, इनको कंपनी के अंदर इनका मालिकाना हक नहीं होता, मालिकाना हक ओनर्स का और कॉमन share वालों का होता है। ये कंपनी के अंदर वोटिंग करके देख सकते हैं कौन एमडी बने, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कैसा हो, कोई भी कंपनी के अंदर कोई प्रोडक्शन करनी है, ठीक है, कोई स्पेसिफिक आपको बनाने के लिए प्रोडक्ट आ रहा है जिसकी आपको प्रोडक्शन के पैसे मिल रहे हैं ज़्यादा, वो प्रोडक्ट को एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना, उसका ऑर्डर लेना है कि नहीं लेना, ये कौन डिसाइड करेगा, owners and common share investor जो होते हैं, ठीक है। Preference share की इसके अंदर कोई भी बात नहीं मानते, ठीक है, इसके इनके पास क्योंकि राइट नहीं होता वोट का, वोट का राइट किनके पास होता है, कॉमन share वालों के पास और ओनर के पास। आगे हैं preference share holders are co owner but not control. वही बात जैसे मैंने आपको बोला कि ये को ओनर तो होते हैं, ठीक है, कंपनी के इनके पास ओनरशिप तो होती है, लेकिन ये कंपनी के अंदर कोई भी अपना कंट्रोल नहीं स्थापित कर सकते, ठीक है।
और आगे देखते हैं, preference share holders are less risk due to the fixed returns, ठीक है। इनको एक बार तो पता ही होता है, लिखा रहता है जो इनके साथ एग्रीमेंट होता है कि आपको फिक्स्ड रिटर्न्स मिलने हैं, कंपनी डूबे या फिर ज़्यादा ग्रो करे, इनको उनसे कोई मतलब नहीं है, इनके पास लेस रिस्क होता है कंपनी का, ठीक है ना, इसको क्योंकि फिक्स रिटर्न मिलते रहते हैं। Preference share get a priority over the claim of equity share holder. इसका मतलब क्या होता है, ये गौर से देखिएगा। अगर कल को कंपनी डूब जाती है, कंगाल हो जाती है, बैंकरप्ट हो जाती है, तो सबसे पहले क्या होता है, जो कंपनी के लोन होते हैं ना, जितने भी उसके ऊपर लोन होते हैं, सबसे पहले उनका पैसा पूरा दिया जाता है। फिर उसके बाद जो कंपनी के पास थोड़ा बहुत पैसा बच जाता है, ठीक है, जो भी थोड़ा बहुत पैसा बच गया वो किसको दिया जाता है, Preference share होल्डर्स जो हुए, ठीक है, Preference share होल्डर्स को। इनको पैसा देने के बाद अगर थोड़ा बहुत पैसा फिर बच गया तो फिर क्या किन को दिया जाता है, जो कॉमन share होल्डर्स होते हैं, कॉमन share होल्डर्स, ठीक है। अगर इनके बाद में कुछ पैसा बच जाए तो फिर वो ओनर जो होता है वो उस पैसे का इस्तेमाल करता है। कहने का मतलब अगर कल को कंपनी डूब जाती है, जब कंपनी की बाद में नीलामी होगी, कंपनी के अंदर जो भी एसेट्स हैं उसकी नीलामी होगी, नीलामी होने के बाद कुछ ना कुछ पैसा मिलेगा, उन पैसे से सबसे पहले लोन उतारे जाएंगे, उसके बाद Preference share को पैसा दिया जाएगा, फिर जो कॉमन share होल्डर्स है अगर उसके बाद पैसा बच गया तो फिर वो ओनर को मिलता है। लेकिन कंपनी डूबती तब ही है जब उसके ऊपर लोन बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर कल को कोई कंपनी डूब जाती है, 95% तक तो चांस होते हैं कि उसका जितना भी पैसा है वो लोन के अंदर ही ख़त्म हो जाता है, Preference share को तो मिलता ही कुछ नहीं है बाद में, ठीक है। अगर लोन के बाद थोड़ा बहुत पैसा बच जाए तो वो Preference share को मिल जाता है। तो वैसे भी नॉर्मल कंडीशन में भी इनको पैसा सबसे पहले मिलता है, कॉमन share होल्डर्स को पैसा बाद में मिलता है। कल को अगर कंपनी का बेनिफिट हो रहा है, कंपनी ग्रो कर रही है, ठीक है, सबसे पहले पैसा जो Preference share होल्डर्स हैं इनको ही मिलेगा, जो कॉमन share होल्डर्स हैं उनको पैसा बाद में मिलेगा, ठीक है। ये फर्स्ट प्रायोरिटी होती है। इसके डिसएडवांटेज भी यही है कि इनको वोटिंग का राइट नहीं होता, इनका कोई कंट्रोल नहीं होता, ठीक है। अगर कल को कंपनी ज़्यादा ग्रो कर जाए तो इनको कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं। तो और इसके अंदर क्या होता है, देखिए, अगर इनके पास वोटिंग का राइट नहीं है तो कहने का मतलब ये कंपनी की जो management है, management का भी ये पार्ट नहीं है, management के अंदर भी ये कंसीडर नहीं किए जाते, ठीक है। तो ये था दोस्तों Preference share के बारे में, ठीक है। I hope आपको भी Preference share के बारे में पता लग गया होगा कि क्या होता है, ठीक है। आप एक बार डेफिनेशन रीड कर लीजिएगा, आपको इसके बारे में और पता लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ share ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.